Hello friends, Vishal's cooking में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, देखने में आपको ये ऐसा लग रहा होगा जैसे कि ये केक हो, पर अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल गलत है, ये केक बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों, ये एक प्रकार की bread है, यानी ये bread हम केक टिन में बनाकर तैयार करेंगे और इसमें हम कुछ स्पाइसेस का यूज़ करेंगे। और दोस्तों, आपको इस bread के अंदर पिज्ज़ा का भी स्वाद मिलेगा। तो वीडियो को पूरा देखिए और रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए एक बाउल में मैंने डाला है दो कप refined flour यानी मैदा। इसमें डालूंगा मैं डेढ़ टीस्पून dry yeast. अब इसमें डालूंगा मैं एक टेबल स्पून चीनी। इसमें डालूंगा मैं एक टीस्पून नमक। यहाँ पे डालूंगा मैं हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर। और इन सभी को एक बार मैं अच्छे से कर लूँगा मिक्स। तो अब यहाँ पे हल्के गुनगुने पानी से इसका मैं एकदम सॉफ्ट आटा गूँथ कर तैयार कर लूँगा। तो थोड़ा थोड़ा पानी का हमें यूज़ करते जाना है और इसका अच्छा सा आटा गूँथ कर हमें तैयार कर लेना है। तो आटे को हमने हल्का सा गूँथ लिया है, आप देख सकते हैं आटा बहुत ही चिपचिपा है। तो इसको मैंने सरफेस पर उतार लिया है और इस पर डाला है मैंने लगभग दो टेबल स्पून के करीबन तेल। और तेल डालने के बाद इसको हम इसी तरह मसल मसल के चिकना कर लेंगे। लगभग आठ से दस मिनट में ये अपने आप ही सॉफ्ट हो जाएगा, हाथों में बिल्कुल नहीं चिपकेगा। तो अगर ये नीचे सरफेस पर चिपक रहा है तो आप इसे स्क्रैपर की सहायता से हटा सकते हैं। तो लगभग दस मिनट बाद आप देख सकते हैं इसको मैंने लगातार दस मिनट तक गूँथ लिया है और ये एकदम सॉफ्ट हो चुका है, हाथों में नहीं चिपक रहा है। तो अब इसको मैं स्ट्रेच कर लूँगा पीछे की तरफ इस तरह। और अब इसको मैं रख दूँगा एक ग्रीस किए हुए बाउल में, यानी ऑयल से मैंने इसको ग्रीस कर लिया था। तो इस डो के ऊपर भी हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे और इसको भी हम कोट कर लेंगे तेल से। इससे क्या होगा, हमारा जो डो फूलेगा वो सूखा नहीं होगा, यानी सूखा नहीं रहेगा। तो अब इसको हम लगभग एक घंटे के लिए किसी गर्म जगह पर रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने छः इंच का राउंड शेप का केक टिन लिया है, एल्यूमिनियम का है। तो इसको हम पहले रिफाइंड ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। तो ये प्रोसेस आपको एक घंटे बाद करना है, यानी कि जब तक हमारा डो है वो फूल कर रेडी हो जाएगा। तो मैंने भी ऐसे किया है। तो केक टिन जो हमारा रेडी हो चुका है और एक घंटे बाद आप देख सकते हैं हमारा डो कितना फूल चुका है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है, इसमें हवा भर गई है। तो अब हमारे पंच की सहायता से हम इस तरह इसकी हवा को निकाल देंगे और इस डो को हम इसी तरह बाहर निकाल लेंगे। और इसको हमें गूँथना ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं गूँथना है, बस हल्का सा हम इस तरह इसको डो के रूप में कन्वर्ट कर लेना है। यानी इसको इसके जो इस किनारे हैं इसको इस तरह आपस में जोड़ देना है और इसको इस तरह फैला देना है हल्का सा।
और अब इसको हम उठाकर आप देख सकते हैं इस तरह उल्टा करके हम इसको स्ट्रेच कर लेंगे और इसके जो आगे के हिस्से हैं इसको हम इस तरह पीछे कर लेंगे। और अभी मैंने केक टिन लिया है तो इसके अंदर केक टिन के अंदर हम इस डो को डाल देंगे और हाथों की सहायता से हम इसको चारों तरफ फैला देंगे। तो इक्वली हमें ऊपर नीचे नहीं फैलाना है, चारों तरफ से बराबर ही फैलाना है। तो इसी तरह चारों उंगलियों से हम इसको फैला लेंगे अच्छे से। तो इसको मैंने अच्छे से फैला लिया है। तो अब इसको हम कर देंगे कवर किसी कपड़े से। तो कपड़े को हमें हल्का सा ढीला रखना है इस तरह बीच में से, क्योंकि डो जब हमारा फूलेगा तो इस पर चिपके ना। तो अब इसको हम रख देंगे लगभग आधा घंटे के लिए। तो आधा घंटे के बाद आप देख सकते हैं डो हमारा कितना फूल कर बाहर आ चुका है। तो डो केक टिन से बाहर आ गया है। तो अब ये बेक करने के लिए रेडी है। तो बेक करने से पहले इस पर मैं थोड़ा सा मिल्क वॉश कर दूंगा, यानी थोड़ा दूध लिया है उसको मैं इसके ऊपर हल्का हल्का इस तरह लगा दूंगा। इससे क्या होगा, जब हम केक इसको बेक करेंगे तो ये बहुत ही अच्छा कलर आएगा इसके ऊपर। तो इस पर मैंने मिल्क वॉश कर दिया है। तो चलिए इसको बेक करते हैं। तो इसको मैं बेक करूंगा ओवन के अंदर। तो इस तरह के इस केक टिन को मैं ओवन के अंदर रख दूंगा। तो इसको रखने के बाद इसको मैं प्री हीटेड ओवन में बेक करूंगा दो सौ बीस डिग्री पर लगभग पच्चीस मिनट के लिए। तो आप देख सकते हैं लगभग पच्चीस मिनट बाद हमारा bread जो है वो बनकर तैयार हो चुका है। लग ये एकदम केक जैसा रहा है, आप देख सकते हैं ऐसा लग रहा है जैसे कि केक बनाए हो हमने। तो जैसे ही हम इसको ओवन से बाहर निकालेंगे, यहाँ पे हम इस पर लगा देंगे रिफाइंड ऑयल यानी तेल। तो आप चाहें तो यहाँ पर कोई बटर भी लगा सकते हैं। तो इससे क्या होगा, हमारा जो bread है बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसको हम किसी गीले कपड़े से इस तरह ढक देंगे पंद्रह मिनट के लिए और इसे छोड़ देंगे। तो लगभग पंद्रह मिनट बाद मैं ये कपड़ा हटा रहा हूँ और हमारा जो bread है वो अच्छे से रेडी हो चुका है। मैं आपको इसको प्रेस करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं एकदम जालीदार एकदम सॉफ्ट हमारा bread है बनके तैयार हुआ है। तो दोस्तों अब यहाँ पे मैंने एक नाइफ़ लिया है, तो इस नाइफ़ से हम इसके किनारों को पहले अलग कर लेंगे ताकि हमारा जो bread बना है वो आसानी से निकल जाए। तो ये किनारों पर हल्का सा चिपका हुआ है तो इसको हम हटा देंगे चाकू की सहायता से। तो अब एक बार नाइफ़ को हम इस तरह गोलाई में फेर देंगे यानी चला देंगे और इसको हम इस तरह निकाल लेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा bread जो है कितना सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। मैं आपको प्रेस करके भी दिखा रहा हूँ। तो रेसिपी को आप अच्छे से फॉलो कीजिए, आपका bread भी इसी तरह सॉफ्ट बन के तैयार होगा। दोस्तों देख सकते हैं इसको दबाने के बाद ये वापस अपनी जगह पर आ जा रहा है। तो अब यहाँ पर मैंने एक bread नाइफ़ लिया है, तो इस नाइफ़ की सहायता से इसका जो ऊपर का पार्ट है फूला हुआ इसको मैं पहले हटा दूंगा। और आप देख सकते हैं कितना जालीदार हमारा bread जो है वो बनके तैयार हुआ है, बहुत ही सॉफ्ट बना है। तो अब इसको मैं कर लूँगा दो लेयर में डिवाइड। तो आप देखते जाइए, आपको रेसिपी बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगी। तो आपको इस रेसिपी में पिज़्ज़ा का भी स्वाद मिलेगा।
तो इसको मैंने दो लेयर में कर दिया है डिवाइड। तो इसको हम साइड में रख देंगे अभी। तो यहाँ पे मैंने एक इस तरह की प्लेट ली है, एक ट्रे है, बेकिंग ट्रे इसको बोलते हैं। तो अब इसके ऊपर मैं इस तरह ये जो केक या फिर bread बोले इसका वो हम रख देंगे एक स्लाइस। और यहाँ पे मैंने थोड़ी पिज़्ज़ा सॉस ली है, इसको हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और इस पर लगभग एक चम्मच पिज़्ज़ा सॉस डालेंगे और इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे चारों तरफ। तो मैं एकदम पतली सी लेयर इस पर डाल रहा हूँ, ज़्यादा पिज़्ज़ा सॉस नहीं डालूंगा। तो इस पिज़्ज़ा सॉस इस पर मैंने लगा दिया है। अब यहाँ पे मैंने लिया है पिज़्ज़ा चीज़, तो ये ग्रेट किया हुआ है ऑलरेडी। तो इसके ऊपर हम इस तरह स्प्रेड कर देंगे। तो चीज़ को मैंने स्प्रेड कर दिया है। अब इसके ऊपर हम रख देंगे दूसरी लेयर और इसके ऊपर भी हम पिज़्ज़ा जो सॉस है उसको इस तरह पतली लेयर में फैला देंगे और इसके ऊपर डाल देंगे चीज़। तो चीज़ हमने इसके ऊपर डाल दिया है। अब इसको एक सौ अस्सी डिग्री के लिए यानी एक सौ अस्सी डिग्री पर हम इसको पाँच मिनट के लिए बेक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसको मैंने बेक कर लिया है अच्छे से। अब मैं आपको इसको गर्मा गर्म ही कट करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं इसे bread नाइफ से कट कर रहा हूँ क्योंकि bread नाइफ से ही आसानी से कट हो जाएगा। तो दोस्तों बन गया ना ये हमारा पिज्ज़ा जैसा bread. तो आप देख सकते हैं कितना चीज़ी है। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी रेसिपी हमारी बन के तैयार हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो या रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को भी लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। तो फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ।